नमस्कार आप देख रहे हैं भारत एक्स्प्रेस यूपी और मैं हूँ सने आपके साथ लोकसवा चिनाव की घोशना किसी दिन भी हो सकती है सबी पार्टियों ने पहले चिनाव प्रचार में अपनी पूरी ताकत जोग दी है इसे बेश प्रियंका गांधी को इलाबाद से चिनाव लडाने की मांग तेज हो गई है बात इतनी ही नहीं है कारेकरताओं ने बकाइदा पोस्टर भी लगा दी है क्या प्रियंका गांधी कारेकरताओं की मांग पर इलाबाद से चिनाव लडेंगी तो सवाल तो आपके मन में चल रहा होगा, तो इसी सवाल का जवाब हम वीडियो में देंगे लोकसवा चिनाव का बिगुल बच्चुका है, हर पार्टी अपनी जोर आजमाईश में लग गई है लेकिन हासिये पर चल रही कॉंग्रेस अब भी उमीद की डोर ठामे बैठी है उत्तरपरदेश में समाजवादी पार्टी के पहलो में पना भले ही ले लिया हो कॉंग्रेस ने लेकिन प्रागराज की जन्तों को उमीद है कि पुर्खों की स्तियासी बिरासत को प्रियंका गांधी समाल सकती है देखिए जो इंडिया गडबंदन है उसको उत्तरपरदेश में 17 सीट मिली है जिसमें इलाहबाद में एक सीट मिली है इलाहबाद लोकसभा की और हम लोकसभा सीट से अगर प्रियंका गांधी को चुनाओ लड़ाया जाएगा तो यह समझ लोगी पूरे तरपरदेश के अंदर इसका पूरा इधर औरी बेल्ट है इस बेल्ट में बहुत असार पड़ेगा क्योंकि प्रियंका गांधी और राहुल गांधी और गांधी परिवार का प्रहत्रिक आवास है और यह उनकी जन्मस्थली है इससे बहुत बड़ा असर पड़ेगा और अगर यहां से चुनाओ लड़के इसको सेंटर बना कर अगर प्रियंका गांधी जी और गांधी पहले समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच सीटों को लेकर समझोता हो चुका है। समझोते में कॉंग्रेस को 17 सीटे मिली है। संगम नगरी प्रियागराज जिले की दो लोगसबा सीटों में से एक इलाबाद लोगसबा सीट कॉंग्रेस के खाते में आई है। इस सीट के लिए फिलहाल कॉंग्रेस ने किसी उम्मिदवार के नाम की घोशना नहीं की है। लेकिन कॉंग्रिस पार्टी के कारिकरता इस सीट से प्रियंका गांधी को चुनाव लणवाने की पार्टी हाई कमांड से मांग कर रहे है। पार्टी के वजूद से बेखबर पार्टी नेता को भरोसा है कि प्रियंका का जादू प्रियागराज में चल जाएगा और पुर्खों की सियासी विरासत एक बार फिर कॉंग्रिस के खाते में चली जाएगी। लेकिन मौजुदा वक्त में मोदी मैजिक के सामने जमीनी हकीक इस से कहीं दूर नजर आती है। कांग्रेस के बीच में समझाता हो गया। को लगबग 17 सीटे मिली है। बात करें अगर प्रियागरास संगम नगरी की तो यहां पर एक सीट जो है वह कॉंग्रेस पार्टी को मिली है। पर फिलहाल कोई भी उम्मीदवार उस सीट के लिए नहीं चुना गया है। आपको बता दे कॉंग्रेस कारिकरताओं की मांग है कि उनको जो है यहां कॉंग्रेस सीट के लिए प्रियंका गांधी चाहिए हैं। वो चाहते हैं उम्मीदवार की तोर पे यहां से प्रियंका गांधी खड़ी हो। कारेकरताओं ने हाई कमान में कॉंग्रेस की पार्टी हाई कमान में भी मांग करिये कि उनको प्रियंका गांधी यहां से चाहिए है क्योंकि वो इनका घर रहा है प्रियंका गांधी परिवार ने अमेठी और राइवरेली पर फोकस किया धीरे धीरे समय के साथ गांधी परिवार की सियासत भी यहां से शिफ्ट हो गई लेकिन कारेकरताओं को लगता है कि अगर प्रियांका गांधी प्रियाग्रास से चुनाव लड़े तो पार्टी को काफी फायदा होगा कारेकरताओं की मांग को कॉंग्रेस पूरा करेगी या नहीं ये तो आने वाला समय आपको बताएगा लेकिन ये तो तय है कि अटकले तो राइबरेली से भी चुनाव लड़ने की लगाई गई थी सवाल कई है और जवाब कॉंग्रेस को देना है प्रयागरास समभादाता अनम फातिमा की रिपोर्ट मैसेज जाएगा रावट वाडला जी अगर लगना चाहें तो वह भी बेहतर समाज के अंदर मैसेज जाएगा क्योंकि उनसे जुले परिवार से कोई जो लेंगे तो उससे ज्यादा असर पढ़ेगा इस सीट पर और संभावना कि यह सीट जो है के इलावा भी और कई सीट पे हम लोग मजबूत से उसको निकाल पाएंगे तो आपको यह लगता है कि अगर प्रियंका गांदी यहां से खड़ी होंगी तो फिर से कॉंग्रेस की लहर आ सकती है जे भाई उनका यह जनमस्तली है अगर प्रियंका गांदी जी यहां से लड़ेंगी तो मैं कह रहा हूँ कि कांग्रेस के यह सीट के लावा भी और जो सीटे हैं गडबंदन की जो सीटे हैं उस पर भी काफी असर करेंगी हाई कमांड से इलावाद सीट से मैदान में लाने की मांगी कॉंग्रेस के कारकरताओं का कहना है कि प्रियंका गांदी को चुनाव लड़ाने के लिए यह लिककर मांगी गई है कि चलो बुलावा आया है घरवालों ने बुलाया है इस वक्त हम प्रियागराज में गांदी परिवार के पुष्टेनी आवास के बाहर खड़े हुए हैं और यहां पर यह एक पोस्टर लगा हुआ है और यह आप पर सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है चलो बुलावा आया है घरवालों ने बुलाया है जी तो यह क्या कहना च अधर में आईए और अपने घर से चुनाव लड़िए और तकी तमाम लोग जो लोग आप से जुड़े हुए हैं उनको एक उनके इंदर एक खुसी की लहर भी रहेगी और आप अगर लड़ेंगी तो उत्तरपरदेश में ज्यादा से ज्यादा सीटे इधर से जो बेल्ट म हैं प्रेंका जी इलाहबाद लोग सबा सीट से तो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी मारगिन के लावा दो चार पांस सीटों पे और असर इनका रहेगा और गटबंदन पूरा जीतेगी फिलाल इस वीडियो में इतना ही बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहेए भारत एक्सप्रेस की उपी नमस्कार